नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का सवाल है। क्वेश्चन से the value of gamma which is C P by C V, इसका रेशो जो होता है for hydrogen, helium and another ideal diatomic gas X whose molecules are not rigid but have the additional vibration mode, ठीक है, आर रेस्पेक्टिवली इक्वल टू। नाउ बहुत ही आसान सवाल है, अगर आपके कॉन्सेप्ट्स और फंडामेंटल क्लियर है डिग्री ऑफ फ्रीडम और गामा के, तो ये सवाल बड़े आराम से सॉल्व हो जाएगा। इस पर काफ़ी लोग घबरा गए थे सवाल को देख के। नाउ आ, ये बात अपने को पता है कि गामा जो है वो आपका होता है C P divided by C V का रेशो, और इसको वन प्लस हम टू बाई एफ भी लिखते हैं, where F is degree of freedom. Now degree of freedom होता है कि आपका कोई मॉलिक्यूल जो है उसके आ, आ, कितनी डिग्री आ, उसमें कितने अलग अलग तरीके से हम उनकी काइनेटिक एनर्जी लिख सकते हैं, इसको हम डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं, ठीक है। थ्योरी में इसको कवर करेंगे। सो, यहाँ पे जब हम कहते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम, इसको हम कहते हैं मोनो जो है उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो होती है आपकी थ्री ट्रांसलेशनल प्लस जीरो रोटेशनल, तो टोटल थ्री आ जाता है। डायटॉमिक जो होते हैं उनकी हम लिखते हैं थ्री ट्रांसलेशनल प्लस उसको लिखते हैं हम टू रोटेशनल, तो ये पाँच आ जाता है। और आपके जो पॉली होते हैं उसको हम लिखते हैं थ्री ट्रांसलेशनल प्लस थ्री रोटेशनल, तो इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम आपकी सिक्स हो जाती है। नाउ यहाँ पे जो हमें एक मॉलिक्यूल दिया हुआ है X जो है डायटॉमिक है, ठीक है। सो X जो है वो है तो डायटॉमिक, तो इसका थ्री ट्रांसलेशनल प्लस टू रोटेशनल होएगा। नाउ उसके अलावा यहाँ पे अपने को दिया हुआ है कि उसकी एक और एडिशनल वाइब्रेशनल मोड है। नाउ वाइब्रेशनल मोड होने की वजह से उसकी एक एनर्जी वाइब्रेशन की आएगी पोटेंशियल एनर्जी, प्लस एक आएगा उसकी काइनेटिक एनर्जी, तो टोटल इसका तीन पाँच दो सात हो जाएगा। सो इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम सेवन हो जाएगा। तो नाउ अगर इनको आराम से हम देखें यहाँ पे, तो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन आपका डायटॉमिक है, बिकॉज हाइड्रोजन स्टैंड अलोन कभी नहीं रहेगा, वो हमेशा एच टू होएगा। उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम आएगी वन प्लस डायटॉमिक की टू बाय फाइव, तो ये हो गया आपका सेवन बाय फाइव। जो आपका हीलियम है, हीलियम आपका मोनोटॉमिक है, तो ये हो जाएगा one plus two by three, so this will become five by three. और आपका X जो है, क्योंकि उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम सेवन है, तो ये हो जाएगा one by two plus seven, so इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी nine by nine by seven. So based on this हम कह सकते हैं कि option number A would be the right answer. अच्छा, इस सवाल का जवाब बहुत किताबों में दिया हुआ है, उन्होंने डायरेक्ट इस आंसर को मेंशन किया हुआ है, लेकिन रीज़न एक्सप्लेन नहीं किया। ये इसका प्रॉपर करेक्ट एक्सप्लेनेशन के साथ रीज़न है, इसको ध्यान रखिएगा।